हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अक्सर हम लोगों ने ट्रेन से सफ़र करते समय ट्रेन के डिब्बों पर अलग अलग रंग की धारियां या रेखाएं बनी हुई देखी होगी, लेकिन बहुत से लोगों को यह नहीं मालूम कि डिब्बों पर बने इन धारियों का क्या मतलब होता है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। हमारे भारतीय रेलवे में बहुत सी जानकारियों को विभिन्न प्रतीकों से दर्शाया जाता है। रेलवे के नियमों और निर्देशों को आसान पूर्वक लोगों को समझाने के लिए इन प्रतीक चिन्हों को आप रेलवे ट्रैक, प्लेटफॉर्म, डिब्बों आदि कई जगहों पर देख सकते हैं। इन सभी प्रतीकों या सिंबल की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हर एक व्यक्ति को उसके बारे में बताने की ज़रूरत ना हो, बस उस सिंबल को देखकर हर किसी को आसानी से समझ में आ जाए। इसी बात को ध्यान में रखते हुए ट्रेन के कोचों पर विशेष प्रकार के सिंबल को यूज़ किया जाता है। जैसे नीले रंग की आईसीएफ कोच पर कोच की आखिरी खिड़की के ऊपर पीली या सफ़ेद रंग की लाइनें बनी होती हैं, जो कि वास्तव में कोच को अन्य कोच से अलग दर्शाने के लिए प्रयोग की जाती है। यह धारियां द्वितीय श्रेणी के अनरिजर्व्ड कोच को दर्शाती हैं। जब स्टेशन पर ट्रेन आती है तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस बात की उलझन होती है कि जनरल डिब्बा कौन सा है। वैसे लोग इस पीली रंग की धारियों को देखकर आसानी से समझ सकें कि यह general coach है। इसी प्रकार नीले या लाल पर ब्रॉड पीली रंग की धारियां विकलांग और बीमार लोगों के कोच के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसी प्रकार ग्रे पर हरी धारियों से संकेत मिलता है कि कोच केवल महिलाओं के लिए है। इन रंग पैटर्न को मुंबई पश्चिमी रेलवे में केवल नए ऑटो डोर क्लोजिंग ईएमयू के लिए शामिल किया गया है। ग्रे रंग पे लाल रंग की धारियां फर्स्ट क्लास के कोच को दर्शाती है। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि ट्रेन के कोच पर सफ़ेद और पीले रंग की धारियां क्यों बनी होती है और उनका मतलब क्या होता है। तो हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और इसी तरीके की भारतीय रेलवे से जुड़ी बेहतरीन वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारे सभी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा मनोबल भी बढ़ा सकते हैं। और आज की वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे इसी तरह की किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।